जैसे कि आपको पता ही होगा कि भाई जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे मच्छर बढ़ रहे हैं और मच्छर तो कई बार बहुत ही ज़्यादा हमें परेशान कर देते हैं। फिर चाहे हम अपने कमरे में बैठे हैं, बरामदे में बैठे हैं, छत पे बैठे हैं या घर के बाहर बैठे हैं, हर जगह मच्छर पहुंच जाते हैं हमें परेशान करने के लिए। और कई बार तो मच्छर के काटने से ना हमें टाइफाइड, मलेरिया, डेंगू जैसी गंभीर बीमारी हो जाती है। तो इसीलिए फ्रेंड, इन मच्छरों से बचने के लिए हम बहुत ही पावरफुल मच्छर मारने वाली आज की वीडियो के अंदर मशीन बनाने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना, बहुत ही कम पैसे के अंदर ये मच्छर मारने वाली मशीन तैयार होने वाली है। इसके लिए हमें क्या करना है, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे जाके प्लास्टिक का इस टाइप का बिजली का बोर्ड खरीदना है और ये बोर्ड आपको मार्केट में कम से कम 30 से 35 रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से देखना, सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये देखिए इसके अंदर क्या है, यहाँ पे चार स्विच लगाने की जगह। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक इस टाइप का कोई भी आप आरी का ब्लेड ले सकते हो, पतला छोटा जो भी हो आपके पास। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको करना है। इस तरीके से यहाँ पे इसको काट लेना है। इसका जो प्लास्टिक है ना, ये आपस में जुड़े हुए हैं, इसको हमें काटना है। इस तरीके से हमने काट लिया और इसी तरीके से हम आगे की तरफ भी काटेंगे इसको, बिल्कुल बराबर से हमें ऐसे काटना है। ये देखिए, ये मैंने यहाँ से काट लिया और उसके बाद हम इस साइड से काटेंगे। ये देखिए, ये काम आपको कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे बड़े आराम से कट जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और उसके बाद देखिए इसको भी हम काट लेते हैं। ये देखिए यहाँ से हमने इसको काट लिया है। इस तरीके से देखिए आपको भी काट लेना है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें एक स्विच लेना है। तो ये देखिए मेरे पास एक स्विच है और ये स्विच भी आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बड़े आराम से मिल जाएगा। अब इस स्विच के साथ में देखिए ये छोटे-छोटे हमारे नट बोल्ट आते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब इसको हम यहाँ पे लगाएंगे, कुछ इस तरीके से हमें स्विच को लगाना है। और ये जो इसके साथ में नट बोल्ट हैं, इसकी मदद से हम इसे टाइट कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने बिल्कुल बढ़िया तरीके से नट बोल्ट को टाइट कर लिया है। तो यहाँ पे हमारा जो स्विच है ये लग चुका है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद देखिए हमें दो तरह की जाली लेनी है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि एक तो आपको बारीक वाली जाली लेनी है और एक आपको ये खुली वाली जाली लेनी है, तभी आपका ये जो मच्छर मारने वाली मशीन है ये अच्छे तरीके से काम करेगी। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसके अंदर मैंने ये चीज़ ध्यान नहीं दी। मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे बताया कि सर आपको जाली एक खुली वाली और एक बारीक वाली लेनी चाहिए थी ताकि आपकी मशीन अच्छे तरीके से काम करे। तो अब की बार मैंने इस चीज़ का ध्यान रखा है। तो यहाँ पे हमारे पास एक खुली वाली जाली है और एक बारीक वाली। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, उसके बाद हमें दो वायर लेनी है। इस तरीके की आप किसी भी कलर की वायर ले सकते हो। तो यहाँ पे हम दो वायर को ले रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए वायर को मैंने पहले से थोड़ा सा लंबा छील लिया है। इस तरीके से आपको लंबा सा वायर को छील लेना है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इस तरीके से वायर को निकाल के यहाँ पे मोड़ लेंगे। वायर को हमें यहीं पे लगाना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से वायर को निकाल के हमें ऐसे मोड़ना है और इस तरीके से अच्छे तरीके से, यहाँ पे लूजिंग बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से अच्छे तरीके से आपको मोड़ना है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है, ये काम आपको पहले में ही कर लेना है। ये जब आप इसके अंदर फिट करो ना जाली को, उससे पहले हमें ये काम करना है। तो ये देखिए एक बार हम फिर से क्या करेंगे, इस होल के अंदर से निकालेंगे और निकालने के बाद फिर से हम इसको यहाँ दूसरे साइड के होल से पास करेंगे वायर को। ये देखिए इस तरीके से वायर को पास करा और उसके बाद फिर से एक बार हम मोड़ देंगे इसको, ताकि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से इसके साथ में चिपक जाए जाली के साथ में ये वायर। ये देखिए इतना आपको काम कर लेना है। अब ये हमारा काम हो चुका है। अब उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा वायर है ना, इसको हम क्या करेंगे, काट देंगे कटर की मदद से। ये देखिए एक्स्ट्रा वायर को हमने काट दिया है। तो जैसे मैंने इसके अंदर वायर को मोड़ के लगाया, सेम इसी तरीके से हम दूसरी जाली के अंदर भी वायर को लगाएंगे। तो मैं यहाँ पे इसको भी ऐसे ही जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर भी वायर को सेम उसी तरीके से जोड़ दिया है। तो दोनों जाली के अंदर वायर को हमने जोड़ा है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो खुली वाली जाली है इसको लेना है और इसको हम देखिए यहाँ पे कुछ ऐसे फिट करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से इसे फिट करना है। तो इसे फिट करने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, ग्लू गन का सहारा लेंगे इस जाली को चिपकाने के लिए। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे ये देखिए मेरे पास ग्लू गन है, इसकी मदद से हम इसके साइड साइड में ग्लू को लगा देते हैं। इस तरीके से देखिए बराबर से हमें ग्लू को लगाना है। जितनी बड़ी हमारी जाली है उस हिसाब से यहाँ पे हम ग्लू को लगा देंगे ताकि हमारी जो जाली है यहाँ पे चिपक जाए। ये हमने लगाया और उसके बाद हम इस जाली को देखिए यहाँ पे बराबर से रख देंगे। ये आपको जाली को ऐसे बराबर से रखना है और इसको हम थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से चिपक जाए। देखिए इस तरीके से हमने इसे चिपका लिया है। ये हमारी जो पहली जाली है ये हमारी लग चुकी है कुछ इस तरीके से। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद ये जो दूसरी जाली है ना इसको हमें लगाना है। तो इसको लगाने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले हमें डबल टेप लेनी है। ये हमारे पास डबल टेप है और इसको काटने के लिए हम कैंची ले लेते हैं। सबसे पहले हमें नाप के इसको लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले जैसे कि यहाँ पे इतनी है ये, तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम काट लेंगे। ये इस तरीके से हमने काटा और इसको हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे। देखिए इस तरीके से हमें इसको लगाना है। ये हमने लगा दिया और उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, सेम इतनी ही बड़ी टेप हमें लेनी है, काटनी है इसको। ये देखिए थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा काट लेते हैं। देखिए यहाँ से हमने काटा इसको और इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। देखिए सारी चीज़ें मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ। ये इस तरीके से हमने इसे लगा दिया। अब उसके बाद देखिए इस साइड में भी हमें लगाना है, तो उसी हिसाब से हमें काट लेना है। थोड़ा सा छोटा भी रहेगा तो चल जाएगा इस साइड में। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको इस साइड में हम लगा रहे हैं, ये लगा दिया। इसी तरीके से फिर से हम इतने साइज का ही काटेंगे इसको। ये हमने काट लिया और इसको हम यहाँ पे चिपका रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने चिपका दिया, ठीक है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो इसके ऊपर का रैपर है ना, इसको हम इस तरीके से उतार लेंगे। ये देखिए उतारना ज़रूरी है, तभी तो हमारी जो दूसरी जाली है वो हम इसके ऊपर चिपकाएंगे। और काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि इसको फिर चिपकाने की ज़रूरत क्या थी, इसके ऊपर ही हम दूसरी जाली को रख सकते थे। हम रख सकते थे, लेकिन फ्रेंड ये जो हम मशीन बना रहे हैं ये कैसे काम करेगी, इन दोनों जाली के बीच में ना थोड़ा सा गैप होना चाहिए। अगर ये इसके साथ ही हम चिपका देते तो फिर ये आपस में ही शॉर्ट हो जाता, फिर कोई मतलब ही नहीं बनता इसका, ठीक है। तो इसलिए इनके बीच में गैप रखने के लिए हमने इस टेप को लगाया ताकि हल्का सा गैप इसके बीच में बन जाए, और इसीलिए यहाँ पे हम जाली का यूज कर रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो दूसरी जाली है इसको हम यहाँ पे इस तरीके से लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमने दूसरी जाली को लगा दिया है। अब इनके बीच में ना, दोनों जाली के बीच में हल्का सा गैप हो गया है। देखिए दोनों जाली के बीच में हल्का सा गैप हो गया है। और यहाँ पे देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, हल्की सी फिर से टेप लेंगे। ये देखिए यहाँ पे टेप लेके हम इसको अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये बाहर की तरफ भी ना निकले। सेम जैसे हमने पहले लगाया था सेम उसी तरीके से इसको काट के लगाना ज़रूरी है। ये देखिए, और इसको हम इस साइड में लगाएंगे। ये देखिए ये इस तरीके से हमने लगा दिया है। तो जाली वाला काम हमारा ख़त्म हो गया है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए ये जो जाली वाली वायर है ना, एक जाली की कोई भी वायर ले सकते हो, जो आप ये वाली लो या ये वाली लो। अब इसकी एक वायर को हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्विच है ना, इस स्विच के ऊपर वाले पॉइंट पे हमें लगाना है। ये स्विच है इसके ऊपर वाले पॉइंट पे हम इस वायर को देखिए यहाँ पे लगा के टाइट कर देंगे नट को। लेकिन यहाँ पे हमें एक बार और जोड़नी है, तो उसके लिए हम इसको हल्का सा अटकाएंगे क्योंकि अभी हमें फिर खोलना पड़ेगा इसको। तो यहाँ पे एक बार को हमने यहाँ पे लगा दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए मेरे पास ये डोब लाइट है और ये एक ब्लू कलर की लाइट है, ठीक है। क्योंकि आपको भी पता है कि नीली लाइट को देख के मच्छर आकर्षित होते हैं, तो यहाँ पे हम इस लाइट का यूज कर रहे हैं। तो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, फटाफट दो वायर को पहले जोड़ लेता हूँ। ये देखिए इस डोब लाइट के अंदर मैंने वायर को जोड़ लिया है। अब हमें क्या करना है, इन दोनों वायर में से किसी एक वायर को हमें इस स्विच के अंदर लगाना है। जहाँ पे ये वायर लगी है ना, वहीं पे हमें इस दूसरी वायर को भी लगाना है। इसीलिए मैंने बोला था कि यहाँ पे हम इसका जो ये ऊपर का नट है इसको हम ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे। अब हम क्या करते हैं, इसको ना एक बार ऐसे दोनों वायर को एक साथ जोड़ लेते हैं ताकि मजबूती के साथ ये जुड़ जाए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके जो नट है इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से टाइट कर देंगे। यहाँ पे इस तरीके से देखिए इसको हम लगा के यहाँ पे टाइट करेंगे नट को। अब यहाँ पे हम पेचकस की मदद से इसको अच्छे तरीके से टाइट कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें टाइट करना है। लूजिंग यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमने इसके नट को टाइट कर दिया है। अब उसके बाद देखिए हमें क्या करना है, ये जो वायर है ना, इसको हम यहाँ पे साइड साइड से निकाल लेंगे। इसको हम यहाँ पे डालते हैं। ये देखिए ये चली गई हमारी वायर, ठीक है, इतना हो गया हमारा काम। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें कोई भी अपना ख़राब एलईडी बल्ब ले लेना है। जैसे कि मेरे पास एक ख़राब एलईडी बल्ब है और इसके ऊपर का जो एमसीपीसीबी पैनल है ना, ये ख़राब हो चुका है, लेकिन इसके अंदर का जो ड्राइवर सर्किट है वो सही है और उसी ड्राइवर सर्किट की हमें ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके ऊपर का जो ड्राइवर सर्किट है इस वायर को हम काट ही लेते हैं फटाफट, टाइम हमें बचाना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम काट लेंगे और इसके ऊपर की जो टिक्की है इसको देखिए हमने निकाल दिया है, ठीक है। अब इसका जो ड्राइवर सर्किट है वो सही है, तो हमें सही ड्राइवर ही यहाँ पे लेना है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो ये ऐसे तो निकलेगा नहीं, तो हम थोड़ा सा प्लास की सहायता ले लेते हैं और इसकी मदद से इसको हम बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने इसके ड्राइवर सर्किट को बाहर निकाल लिया है और इसी ड्राइवर सर्किट का हमें यूज करना है। तो अब यूज कैसे करेंगे, तो इस ड्राइवर सर्किट के अंदर होता क्या है वो एक बार आप देख लो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड कि हमारे दो फ्यूजो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं और यहाँ पे एल और एन आपको लिखा भी मिलेगा। तो यहाँ पे ये वाली जो वायर है ना, इस साइड वाले जो पॉइंट हैं, ये हमारी एसी सप्लाई के हैं। तो यहाँ से हम एसी 220 सप्लाई इसको देंगे और यहाँ से हमें डीसी सप्लाई मिलेगी। ये देखिए यहाँ पे रेड और ब्लैक कलर की वायर भी लगी हुई है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे दो डायोड लेने हैं इस टाइप के। देखिए आपको डायोड लेने हैं और ये डायोड भी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे बड़े आराम से दो दो या तीन तीन रुपए के अंदर मिल जाएगा। अब ये जो डायोड होता है ना, इसका नंबर एक बार मैं आपको दिखा दूं, काफ़ी सारे लोग comment करके बोलेंगे सर कितने नंबर का डायोड है। तो यहाँ पे ये जो मैं डायोड यूज कर रहा हूँ ये है हमारा चौवन जीरो आठ नंबर का डायोड, जो कि तीन एम्पेयर तक के लोड के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे हम दो डायोड का यूज कर रहे हैं। अब इस डायोड के अंदर होता है क्या फ्रेंड, इसके अंदर देखिए एक साइड आपको सिल्वर पट्टी दिखाई दे रही होगी तो थोड़ लेग होती है, और ये जो ब्लैक वाली साइड होता है ये डायोड का हमारा एनोड होता है। तो ये आपको सभी डायोड के अंदर ऐसे ही मिलेगा, एक साइड आपको सिल्वर पट्टी मिलेगी, एक साइड आपको ब्लैक साइड मिलेगा। तो हमें क्या करना है, ये जो हमारे पास वायर निकली हुई है ना, इसके अंदर हम क्या करेंगे, वायर को थोड़ा सा छील लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से वायर को हम छीलते हैं। तो इसके अंदर देखिए ये हमें पहला डायोड लेना है। अब इस डायोड का देखिए हमारा एनोड यानी ब्लैक साइड इस साइड में है, तो इसको हम यहाँ पे ऐसे लगाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें इसको लगाना है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सोल्डिंग कर लेता हूँ।
तो ये देखिए मैंने प्लस वाली लेग पे कुछ इस तरीके से डायोड को जोड़ा है, ब्लैक साइड हमारा इस साइड में है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, कहीं आप उल्टा मत कर देना। अब उसके बाद ये देखिए ड्राइवर सर्किट की हमारे पास ये ब्लैक वाली वायर है, तो इसके अंदर हम दूसरे डायोड को लगाएंगे, लेकिन अब पोजीशन हमारी चेंज होगी। देखिए प्लस वाले के अंदर हमने ब्लैक वाली साइड जोड़ा है, अब ब्लैक वाली साइड में अब हम क्या करेंगे, इसे सिल्वर वाली साइड यानी इस साइड में जोड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं दूसरे डायोड को भी जोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ब्लैक वाली वायर के अंदर भी डायोड को जोड़ लिया है। तो दोनों वायर के अंदर हमने डायोड को लगा लिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें लेने हैं दो पीएफ कैपेसिटर। देखिए यहाँ पे मेरे पास दो पीएफ कैपेसिटर हैं और दोनों के नंबर सेम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस पीएफ कैपेसिटर का नंबर, यहाँ पे ये 225 जे 400 वोल्टेज का पीएफ कैपेसिटर है और ये वाला जो पीएफ कैपेसिटर है ये भी 225 जे 400 वोल्टेज का है। तो यहाँ पे हम दो पीएफ कैपेसिटर का यूज करने वाले हैं, क्योंकि हमें ये जो मशीन बना रहे हैं ये बहुत ही पावरफुल मशीन बनानी है, तो इसके लिए हम दो पीएफ कैपेसिटर यूज करेंगे। तो अब इसके अंदर क्या होता है, इन पीएफ कैपेसिटर के अंदर कि कोई भी प्लस माइनस हमारा नहीं होता। तो इसको हम क्या करेंगे, देखिए इस तरीके से आपस में पैरेलल में जोड़ लेंगे। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, आपको सीरीज में नहीं जोड़ना, आपको पैरेलल में इस तरीके से जोड़ना है। और इनकी वायर को हम क्या करेंगे, इस तरीके से आपस में देखिए इस तरीके से वायर को मोड़ लेंगे। ये हमारी वायर आपस में मुड़ चुकी है। ये देखिए एक को मैंने इस तरीके से मोड़ लिया है और इसी तरीके से ये जो दूसरी वायर है इसको भी हम इसी तरीके से मोड़ लेंगे। ये देखिए ये हमने यहाँ पे दूसरी वाली वायर को भी मोड़ लिया और ये जो थोड़ी सी एक्स्ट्रा वायर है ना इसको हम काट देते हैं। ये हमने काम कर लिया इतना। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो दो वायर है जिसके अंदर हमने डायोड लगाए हैं, इसको हमें एक वायर को तो यहाँ पे जोड़ना है, एक को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। इसके अंदर आप कोई भी वायर किसी भी साइड जोड़ सकते हो, इसमें आप कंफ्यूज मत होना कि इस साइड में जोड़ें या फिर इस साइड में जोड़ें। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इन दोनों वायर को यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से मैंने डायोड को पीएफ कैपेसिटर के साथ में जोड़ दिया है। अब उसके बाद देखिए हमें क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से देख रहे हैं इन कनेक्शन को। तो यहाँ पे ये देखिए ये जो एक वायर है हमारी जो कि जाली से आ रही है, इस वायर को हम क्या करेंगे, इसके साथ में जोड़ देंगे। देखिए यहाँ पे हमें वायर को जोड़ना है, ये ऊपर साइड में हमें वायर को जोड़ना है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे वायर को चलिए साथ के साथ मैं जोड़ ही देता हूँ वायर को। यहाँ पे थोड़ी सी हम सोल्डर वायर लेंगे, ये देखिए थोड़ी सी हमने सोल्डर वायर ली और इसको हम यहाँ पे जोड़ देते हैं। ये यहाँ पे मैंने वायर को जोड़ दिया है। अब देखिए फ्रेंड यहाँ पे हमने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है, उसको हमें सुधारना पड़ेगा। यहाँ पे ये जो दूसरी जाली वाली वायर है, इस वायर को जो हमने स्विच में जोड़ा है, इसे हमें स्विच पे नहीं जोड़ना था। इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से एक बार निकाल लेंगे। ये हमने थोड़ी सी मिस्टेक कर दी है, इसको हमें सुधारना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम इस पेज को खोल के यहाँ से इस वायर को निकाल लेंगे। ये देखिए सिर्फ हमें ये एक ही वायर निकालनी है। ये देखिए ये जो जाली वाली वायर है ना, इस वायर को हमें क्या करना है, यहाँ पे जोड़ना था। ये हमने थोड़ा सा गलती से कर दिया है, माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। ये देखिए यहाँ पे इस वायर को हमें जोड़ना है। ये देखिए थोड़ी सी हम सोल्डर वायर लेंगे, और शोल्डर वायर लेने के बाद हम यहाँ पे इसको जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से इस वायर को हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हमारी दोनों वायर जाली के साथ में जुड़ चुकी है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये वाली जो वायर है ना लाइट की, कहाँ पे गई भाई लाइट वाली वायर, ये वाली जो वायर है ये तो हमारी यहीं पे रहेगी, ये वायर हमारी यहीं पे रहेगी, इसको हम इसी के साथ में लगाएंगे। उसके बाद ये जो हमारे ड्राइवर सर्किट है ना, इसकी एक वायर को लेना है, कोई भी एक वायर लेंगे और इसको भी हम इसी के साथ में लगाएंगे। तो चलिए हम क्या करते हैं, दोनों वायर को एक साथ ऐसे जोड़ लेते हैं, जैसे हमने जाली वाली वायर को जोड़ा था ऐसे एक बार हम जोड़ लेते हैं। और इस वायर को हम क्या करते हैं, यहाँ पे लगा देंगे। देखिए यहाँ पे इस वायर को हम लगाएंगे इस तरीके से और वायर को हम टाइट कर देते हैं। इस तरीके से वायर को हम टाइट करेंगे। ये मैंने वायर को टाइट कर दिया है। और ये जो सर्किट है ना, इसको हम साइड में ही ऐसे ग्लू गन की मदद से चिपका देंगे, ये यहीं पे रहेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, थोड़ी सी ये जो डबल टेप है या ग्लू गन दोनों से चिपका सकते हैं, तो हम डबल टेप ही ले लेते हैं। चलिए यहाँ पे इसकी मदद से इसको हम अच्छे तरीके से यहाँ पे फिक्स कर देते हैं। ये बिल्कुल इसके साथ में ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम ऐसे लगा के यहाँ पे फिक्स कर देते हैं। और ये जो इसके ऊपर की डबल टेप है ना, इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए इसके ऊपर का ये जो रैपर है इसको हमने निकाल दिया और ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमारा फिट आ गया है। ठीक है, इतना काम हो गया हमारा। अब उसके बाद देखिए एक वायर हमारे पास ये बची है, ठीक है, एक वायर हमारे पास ये बची है और दूसरी वायर ये वाली है। तो इस वायर को हम क्या करेंगे, इसके साथ में जोड़ लेंगे। देखिए यहाँ पे इसके साथ में हमने इस वायर को जोड़ लिया, ठीक है। और उसके बाद हमें लेनी है एक वायर। ये देखिए फ्रेंड, ये वायर है और इसके अंदर मैंने प्लग पहले से लगा लिया है ताकि मैं आपका समय बचा सकूं। तो यहाँ पे इस वायर को हम क्या करेंगे, ये जो हमारा बॉक्स है ना, इसके अंदर हमें पहले छोटा सा होल करना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक होल कर लेते हैं आयरन की मदद से। ये देखिए इस तरीके से हम होल करेंगे। ये होल कर लिया। अब इसके अंदर से हम क्या करेंगे, इस दोनों वायर को पास कर लेंगे। दोनों वायर को हम पास करेंगे और इसके अंदर ना हम गांठ मार देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें गांठ मार देनी है वायर को, ठीक है। अब ये इसलिए मारिए ताकि ये वायर खींचे ना बाहर की तरफ, ठीक है। तो ये इतना काम कर लिया। अब इसमें से देखिए एक वायर जो है, देखिए यहाँ पे आपको मैं दोबारा से बता रहा हूँ, ड्राइवर सर्किट की जो एक वायर है एसी वाली, इसको हमने इसके साथ में जोड़ा, ठीक है, और एक वायर ये है, ठीक है। तो इस वायर के साथ में हम इसको जोड़ रहे हैं। ये इस तरीके से आएगी एक वायर हमारी इसके साथ में। यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब टेप लगा देंगे।
साथ के साथ टेप भी लगा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने टेप ली है और इसको हम यहाँ से तोड़ के अच्छे तरीके से चिपका देते हैं। कोई भी वायर हमारी खुली नहीं होनी चाहिए, ओपन नहीं होनी चाहिए, कहने का मतलब। तो अच्छे तरीके से हमें टेपिंग करनी है सभी खुली वायर के अंदर। ये देखिए यहाँ पे टेप को हमने अच्छे तरीके से लगा दिया है, ठीक है। और उसके बाद ये जो दूसरी वायर है इसको हम देखिए इस तरीके से मोड़ेंगे। यहाँ पे लगाने के बाद ये जो दूसरा पॉइंट है ना हमारा स्विच का, यहाँ पे हमें इस वायर को लगाना है। देखिए इसके अंदर हम लगाएंगे, इस तरीके से लगाना है हमें। थोड़ा सा और हम पीछे की तरफ खींच के इसको अच्छे तरीके से हमें इसके अंदर डाल देना है। और उसके बाद ये जो इसका पेच है इसको हम क्या करेंगे, टाइट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें टाइट करना है। हमने यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से इसे टाइट कर दिया है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो लाइट है, ये जो लाइट है इसको भी हमें यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। सबसे पहले हम इसको ऐसे रख लेते हैं और ये जो लाइट है ना ये हमारी यहाँ पे आएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फेविक्विक लेंगे। ये हमने फेविक्विक ली और इस लाइट को हम यहाँ पे पीछे की तरफ चिपका लेंगे। ये जाली के पीछे की तरफ रहेगी तो इसे हम यहाँ पे चिपका लेते हैं। बीचों बीच हमें चिपका लेना है जाली के। देखिए इस तरीके से हमने इसे चिपका लिया है। और ये जो सर्किट है इसको भी हम डबल टेप की मदद से फिक्स करेंगे। यहाँ पे देखिए इसको हम यहाँ पे डबल टेप लगा के फिक्स कर देते हैं। पहले इसको हम इसके अंदर डालेंगे ऐसे और यहाँ पे ऐसे करके इसे हम यहाँ पे लगा देंगे। इसके ऊपर का इस रैपर को हम निकाल लेंगे। ये देखिए रैपर को हमने निकाल लिया और इसको हम यहाँ पे साइड में रख देते हैं। देखिए यहाँ पे हम साइड में इसे ऐसे रखेंगे और ऐसे चिपका देंगे। देखिए ये हमारी सारी चीज़ें यहाँ पे लग चुकी है। और उसके बाद यहाँ पे इन वायर को हम पीछे की तरफ खींच के ऐसे इसे पैक कर देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी पैकिंग हो जाएगी। वायर को सभी को अंदर कर देना है और इसके साथ में जो पेच आता है ना उसको हम फिर यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने कर दिया है। इसके जो चारों पेच हैं इसको मैं एक बार टाइट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको चेक कराऊंगा कि ये कैसे हमारा मच्छर मारने वाला मशीन काम करता है। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इसके चारों पेज को बिल्कुल बढ़िया तरीके से टाइट कर लिया है। तो ये जो हमारी मच्छर मारने वाली मशीन है बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे अब हम टेस्ट करते हैं। तो सबसे पहले स्विच को हम ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये है मेरा एक्सटेंशन बोर्ड। यहाँ पे देखिए इसको हम प्लग को यहाँ पे लगाएंगे इस तरीके से। उसके बाद ये जो हमने मशीन के अंदर स्विच लगाया है इसे हमें प्रेस करना है। जैसे हम इसे प्रेस करेंगे हमारा ये जो मशीन है ये ऑन हो जाएगा। तो इसको देखिए यहाँ से हम स्विच को ऑन करेंगे, ये मैंने ऑन करा और आप देख सकते हो कि जो हमने नीले रंग की लाइट जलाई है वो यहाँ पे ऑन हो चुकी है और हमारी मशीन भी ये ऑन हो चुकी है। अब ये काम कैसे करेगी वो एक बार आप सुन लो। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, जो नीली लाइट होती है ना वो हमने इसलिए लगाई है ताकि नीली लाइट को देख के ना जो मच्छर मक्खी होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा आकर्षित होते हैं और वो जैसे इस लाइट को देखेंगे तो वो इसके अंदर घुसने की कोशिश करेंगे, इस लाइट के पास जाने की कोशिश करेंगे और जैसे वो इसके पास जाने की कोशिश करेंगे तो उसके ऊपर हमारी ये जाली लगी है और जैसे ही इस जाली के टच होंगे वैसे वो जल के राख हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये काम करेगा। देखिए मेरे पास ये पेचकस है, आप इसे हाथ से बिल्कुल भी टेस्ट करने की कोशिश ना करें, मैं इससे आपको दिखा रहा हूँ। जैसे इस जाली को मैं लेके जाऊंगा इनके दोनों पॉइंट पे तो देखिए यहाँ पे बहुत ही तेज स्पार्किंग होगी। ये देखिए इस तरीके से मैं जैसे टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए बहुत ही तेज यहाँ पे शॉर्टिंग हो रही है। ये देखिए बहुत ही तेज इसके अंदर स्पार्किंग हो रही है और आप वीडियो में भी देख पा रहे होंगे और आपको आवाज भी हो सकता है वीडियो में सुनाई दे रही होगी। तो इस तरीके से देखिए जैसे ही मक्खी मच्छर इस जाली के टकराएंगे वैसे ही यहाँ पे ये मशीन अपना काम करना शुरू कर देगी। तो इस तरीके से फ्रेंड ये हमारी मच्छर मारने वाली मशीन काम करती है। सब कुछ मैंने आपको इसके बारे में डिटेल से बता दिया है। तो फ्रेंड अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक की अच्छी नॉलेज हो तभी आप इस टाइप की मच्छर मारने वाली मशीन को बनाएं, अन्यथा आप इसे बिल्कुल भी ना बनाएं क्योंकि इसके अंदर खतरा है। आपको नॉलेज है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन नॉलेज नहीं है तो आप बिल्कुल भी इसे घर पे ट्राई ना करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।